बच्चों, हम चैप्टर पढ़ रहे हैं The Browning Version. आज का भाग है इसी चैप्टर का दूसरा पार्ट। तो चलो करते हैं इसके दूसरे भाग की शुरुआत। फ्रैंक ने कहा, यस, मच टू फार। और फिर टैपलो ने कहा, sorry sir, I got carried away. भाई टैपलो Mr. Crocker-Harris के बारे में बहुत ज़्यादा बोलने लग गया था, इसीलिए जो फ्रैंक, जो दूसरे अध्यापक थे, उन्होंने कहा कि हाँ भाई तुम ज़्यादा बोल गए। तो फिर टैपलो ने कहा, सॉरी सर, मुझे माफ़ कर दीजिए sir, I got carried away. Carried away मतलब मैं भाई आपे से बाहर हो गया। तो टैपलो ने कहा, मुझे माफ़ कर दीजिए सर, मैं अपने आपे से बाहर हो गया। फ्रैंक ने कहा, एविडेंटली। एविडेंटली मतलब भाई ये तो बिल्कुल स्पष्ट है कि तुम अपने आपे से बाहर हो गए। और ये बोलते हुए फ्रैंक ने क्या किया बच्चों, फ्रैंक ने ही picks up a newspaper. Picks up मतलब उठाया एक न्यूज़पेपर और उसको खोला। और फिर बोले वो फ्रैंक, टैपलो। तो टैपलो ने कहा, यस सर। टैपलो ने क्या बोला, हाँ सर। फ्रैंक ने फिर अपनी बात पूछी, what was that Crocker-Harris said to you? Frank ने पूछा कि Mr. Crocker-Harris ने तुमसे क्या कहा था? जस्ट और रिपीट it would you. और क्या बोले फ्रैंक कि भाई जो भी तुम्हें Mr. Crocker-Harris ने कहा था उसको रिपीट करोगे। रिपीट करोगे मतलब दोहराओगे। तो टैपलो ने वापस से इमिटेट करते हुए कहा, यानी कि भाई थोड़ा सा वैसा ही नाटक करते हुए कहा जैसे Mr. Crocker-Harris करते थे, उसी आवाज़ में उसी अंदाज से क्या बोला फिर वापस से Taplow, my dear Taplow, I have given you exactly what you deserve. ऐसे बोला कि मेरे प्यारे टैपलो, मैंने तुम्हें वही दिया है जिसके तुम काबिल हो, no less and certainly no more. ना मैंने तुम्हें कम दिया है और निश्चित रूप से ज़्यादा मार्क्स तो तुम्हें दिए ही नहीं हैं। तो बच्चों अभी हमने क्या-क्या वर्ड्स पढ़े थे पहले देखिए उन्हें रिवाइज करते हैं। सबसे पहला है कैरीड अवे। कैरीड अवे का मतलब होता है आपे से बाहर होना। फिर है पिक्स यानी कि उठाया। तो फ्रैंक ने क्या करा, लुकिंग सीवियर। लुकिंग सीवियर मतलब बहुत ज़्यादा गंभीर दिखने लग गए फ्रैंक। और फिर उन्होंने कहा, not in the least like him, read your nice Aeschylus and be quiet. और उन्होंने एकदम गंभीर भाव से कहा कि नहीं नहीं, ये तो बिल्कुल वैसा नहीं है जैसे Mr. Crocker-Harris बात करते हैं, तुम चुपचाप अपनी एस्चुलस पढ़ो और चुप रहो। फिर टैपलो ने डिसलाइक के साथ में यानी कि नफरत के साथ में, घृणा के साथ में कहा, एस्चुलस।
फिर फ्रैंक ने बोला, look, what time did Mister Crocker-Harris tell you to be here? Frank ने पूछा कि अच्छा ये बताओ किस समय पे मिस्टर क्रॉकर हैरिस ने तुम्हें यहाँ आने को कहा था? भाई किस समय को आने को कहा था, जब टैपलो उत्तर देगा तब हम जानेंगे, लेकिन पहले क्या करेंगे बच्चों, पहले हम इन सारे वर्ड्स को जो अभी हमने देखे हैं, जो इम्पोर्टेंट है, उन्हें रिवाइज करेंगे। तो देखिए सबसे पहला है एग्जैक्टली। एग्जैक्टली मतलब ठीक। डिजर्व यानी कि काबिल। सर्टेनली मतलब निश्चित रूप से। सीवियर मतलब गंभीर। डिसलाइक यानी घृणा या फिर नफरत। फिर टैपलो ने क्या उत्तर दिया बच्चों? टैपलो ने कहा सिक्स थर्टी सर, साढ़े छः बजे सर, यानी कि भाई साढ़े छः बजे मिस्टर क्रॉकर हैरिस ने मुझे कहा था कि मैं यहाँ पे आ जाऊँ। तो फ्रैंक ने कहा well he is ten minutes late, why don't you cut, you could still play golf before lockup. Frank ने क्या कहा बच्चों? फ्रैंक ने कहा कि वो यानी कि मिस्टर क्रॉकर हैरिस दस मिनट लेट हैं, तुम कट क्यों नहीं कर लेते? कट क्यों नहीं कर लेते मतलब तुम यहाँ से अभी चले क्यों नहीं जाते, तुम अभी भी गोल्फ खेल सकते हो लॉकअप से पहले तक, है ना। भाई मिस्टर क्रॉकर हैरिस तो लेट है, उन्होंने तुम्हें साढ़े छः बजे का समय दिया था, पर वो खुद दस मिनट लेट है, तो एक काम करो तुम चले जाओ और अपना गोल्फ खेल लो। तो टैपलो ने क्या कहा देखो, रियली शॉक्ड, एकदम से वो अचंभित हुआ और उसने कहा ओ नो I couldn't cut, अरे नहीं मैं नहीं जा सकता, cut the croc mister Crocker-Harris. और क्या बोला बच्चों देखो टैपलो ने, टैपलो ने कहा कट द क्रॉक। क्रॉक मतलब भाई उसने निकनेम निकाला था, है ना, एक उपनाम निकाला था मिस्टर क्रॉकर हैरिस का क्रॉक करके, इसीलिए फिर उसने अपनी बात को ठीक करते हुए कहा कि मिस्टर क्रॉकर हैरिस की से जो मिला मुलाकात है मेरी, मैं उसे छोड़ के गोल्फ खेलने चला जाऊं। I shouldn't think it's even been done in the whole time he's been here. और फिर टैपलो ने बच्चों कहा कि मेरे को ऐसा नहीं लगता कि वो जो पूरा समय है जिसमें मिस्टर क्रॉकर हैरिस यहाँ रहे हैं, वहाँ पर उस पूरे समय में किसी के भी द्वारा ऐसा किया गया हो कि भाई मिस्टर क्रॉकर हैरिस उसे बुलाएं, है ना, और वो व्यक्ति वहाँ ना जाकर कहीं और ही चला जाए, ऐसा कभी नहीं हुआ। God knows what would happen if I did. भगवान ही जाने क्या होगा अगर मैं ऐसा कर दूं तो। He'd probably follow me home or something. और फिर टैपलो ने कहा कि हो सकता है वो मिस्टर क्रॉकर हैरिस पीछे पीछे मेरे घर तक आ जाएं या कुछ ऐसा करें। फ्रैंक ने कहा, I must admit I envy him the effect he seems to have on you boys in the firm. तो बच्चों फ्रैंक ने कहा कि मैं ये स्वीकार करता हूँ कि मुझे ईर्ष्या हो रही है उनसे, उनसे मतलब मिस्टर क्रॉकर हैरिस से। और ईर्ष्या क्यों हो रही है? क्योंकि जो प्रभाव है उनका तुम लड़कों पर, उस प्रभाव के कारण मुझे मिस्टर क्रॉकर हैरिस से ईर्ष्या हो रही है।
You all seem scared to death of him. और तुम सब अत्यंत भयभीत लगते हो उनसे। What does he do, beat you all और समथिंग? और फिर फ्रैंक ने पूछा कि भाई वो ऐसा करते क्या है कि तुम उनसे इतना भयभीत होते हो, तुम लोग को मारते हैं या ऐसा कुछ करते हैं? तो टैपलो ने कहा, गुड लॉर्ड नो, अरे भगवान ऐसा कुछ नहीं है। तो बच्चों आगे टैपलो ने क्या उत्तर दिया जानने से पहले हम क्या करेंगे, हम इन तीनों वर्ड्स को रिवाइज करेंगे। देखिए सबसे पहला है एडमिट। एडमिट मतलब स्वीकार करना। फिर है एनवी यानी कि ईर्ष्या। स्केयर्ड यानी कि भयभीत। He is not a sadist like one और two of the others. और फिर टैपलो ने कहा कि भाई वो यानी Mr. Crocker-Harris एक सेडिस्ट नहीं है, एक परपीड़क नहीं है जैसे कि School के बाकी एक दो अध्यापक हैं। तो फ्रैंक ने कहा, I beg your pardon. I beg your pardon का मतलब क्या है बच्चों, कि भाई दोबारा बोलना तुमने क्या कहा। तो फ्रैंक ने बोला कि भाई दोबारा बोलो तुमने क्या कहा, मैंने ढंग से सुना नहीं। तो टैपलो बोलते हैं, a sadist sir is someone who gets pleasure out of giving pain. फिर टैपलो ने समझाया कि सेडिस्ट का मतलब क्या है। सेडिस्ट मतलब एक ऐसा व्यक्ति जो दूसरों के कष्ट में क्या प्राप्त करे, प्लेजर यानी कि आनंद प्राप्त करे। तो फ्रैंक ने कहा, इंडीड, हाँ ज़रूर, but I think you went on to say that some other masters. तो फिर फ्रैंक ने क्या कहा, वो तो ठीक है पर मुझे ऐसा लगता है तुम ये कहना चाह रहे थे कि कुछ जो दूसरे अध्यापक हैं वो। फिर इतने में टैपलो ने कहा, well of course they are sir. Taplow ने क्या कहा, हाँ बिल्कुल वो हैं सर। कौन है बच्चों? टैपलो बोलना चाहता है कि जो दूसरे अध्यापक हैं, कुछ जो दूसरे अध्यापक हैं वो क्या है, परपीड़क है, यानी कि भाई बच्चों को दुख देकर उनको बहुत आनंद प्राप्त होता है, पर Mr. Crocker-Harris ऐसे अध्यापक नहीं हैं। तो बच्चों हमने क्या जाना, हमने जाना सेडिस्ट का मतलब। सेडिस्ट यानी कि परपीड़क या फिर दूसरों को दुखी करके सुख पाने वाला। समझ में आ रहा है ना बच्चों? ऐसे नए नए वर्ड्स को साथ साथ रिवाइज करते जाइए। देखिए, I won't mention names but you know them as well as I do. तो फिर टैपलो ने कहा कि हाँ ऐसे अध्यापक हैं, पर मैं उल्लेख नहीं करूँगा ऐसे अध्यापकों के नाम का। आप अच्छे से जानते हैं कि वो कौन है जितना अच्छे से कि मैं जानता हूँ। Of course I know most masters think we boys don't understand a thing. और फिर टैपलो ने कहा कि भाई ज़्यादातर जो अध्यापक है वो ये समझते हैं कि हम लड़के कुछ भी नहीं समझते। But sir you are different. पर सर आप डिफरेंट हैं, आप अलग हैं।
You are young, आप युवा हैं। वेल कंपेरेटिवली, कंपेरेटिवली मतलब अपेक्षाकृत ढंग से आप थोड़े से युवा हैं बाकी अध्यापकों से। Anyway and you are science. और फिर टैपलो ने कहा कि भाई आप युवा तो है ही, पर आप हैं विज्ञान वाले। You must know what sadism is, और आपको ज़रूर पता होगा सेडिज्म क्या होता है। फ्रैंक आफ्टर अ पॉज, फिर फ्रैंक ने थोड़ा सा पॉज लेकर, विराम लेकर, थोड़ा सा ठहर कर कहा। क्या कहा बच्चों, वो जानेंगे। पहले हम क्या करेंगे, देखो ये जो पांच वर्ड्स हैं उन्हें रिवाइज करते हैं। सबसे पहला है मेंशन। मेंशन यानी कि उल्लेख। अंडरस्टैंड यानी कि समझना। डिफरेंट मतलब अलग। कंपैरेटिवली मतलब अपेक्षाकृत। पॉज यानी विराम या फिर ठहराव या फिर ठहर कर। Good Lord, what are our schools coming to. और फिर फ्रैंक ने थोड़ा सा विराम लेकर कहा, हमारे स्कूलों को क्या हो गया है। टैपलो ने कहा फिर, anyway the Croc isn't a sadist. और फिर टैपलो ने अपनी बात को वापस से आगे बढ़ाते हुए कहा कि भाई कुछ भी हो, जो मिस्टर क्रॉक हैं वो एक सेडिस्ट नहीं हैं। That's what I am saying, मैं केवल ये कह रहा हूँ। He wouldn't be so frightening if he were, because at least it would show he had some feelings. और फिर टैपलो ने क्या कहा, वो इतने फ्राइटनिंग नहीं होते, इतने भयानक नहीं होते, इतने भयावह नहीं होते अगर वो, क्योंकि कम से कम ये तो दिखता कि उनमें फीलिंग्स हैं, भावनाएं हैं। बट ही हैज़न्ट, पर मिस्टर क्रॉकर हैरिस में कोई भावना नहीं है। He is all shrivelled up inside like a nut and he seems to hate people. तो बच्चों फिर टैपलो ने बताया कि भाई इसलिए नहीं डरते हम लोग कि वो कोई सेडिस्ट हैं या फिर वो हमको मारते हैं, बल्कि इसलिए हमें डर लगता है कि उनके अंदर कोई भावनाएं ही नहीं है, वो बिल्कुल एक नट की तरह सूखे हुए हैं। श्रिवल्ड अप है मतलब सूखे हुए हैं। नट क्या होता है? ये जो आप बादाम, काजू, पिस्ता ये सब खाते हो ना, ये सब होते हैं बच्चों नट्स, सूखे मेवे। तो टैपलो ये बोलना चाहता है कि मिस्टर क्रॉकर हैरिस अंदर से बिल्कुल कैसे हैं, बिल्कुल सूखे हैं। He seems to hate people, और ऐसा लगता है कि वो लोगों से नफरत करते हैं। तो बच्चों फ्राइटनिंग का मतलब हमने क्या जाना? देखो फ्राइटनिंग यानी भयानक या फिर भयावह, और श्रिवल्ड अप यानी कि सूखा। टू लाइक हिम, और बच्चों क्या बोल रहा है टैपलो कि भाई जो मिस्टर क्रॉकर हैरिस है उन्हें नफरत है कि लोग उन्हें पसंद करें। इट्स फनी, ये काफ़ी ज़्यादा क्या है, फनी है। I don't know any other master who doesn't like being liked. क्यों फनी है? क्योंकि भाई मेरे को कोई ऐसा अध्यापक नहीं मिला आज तक जिसको पसंद ना हो कि उसको पसंद किया जा रहा है।
फ्रैंक ने कहा, and I don't know any boy who doesn't use that for his own purpose. और फिर फ्रैंक ने कहा कि और मैं किसी ऐसे लड़के को नहीं जानता जो इस बात को अपने प्रयोजन के लिए इस्तेमाल ना करे। कौन सी बात को बच्चों? इस बात को कि भाई अध्यापकों को पसंद है कि उन्हें पसंद किया जा रहा है। और फिर फ्रैंक यही बोलना चाह रहे हैं कि मेरे को ऐसा नहीं लगता कोई भी ऐसा लड़का होगा जो इस बात का फ़ायदा अपने प्रयोजन के लिए ना उठाए। फिर टैपलो ने कहा, वेल इट्स नेचुरल सर, ये बिल्कुल स्वाभाविक है sir, but not with the Croc, पर क्रॉक के साथ नहीं। और फिर फ्रैंक ने कहा, मिस्टर क्रॉकर-हैरिस, यानी कि फ्रैंक चाहते हैं कि टैपलो मिस्टर क्रॉकर-हैरिस का नाम क्रॉक करके नहीं बल्कि सम्मानजनक ढंग से ले, पूरा नाम ले, मिस्टर क्रॉकर-हैरिस। टैपलो ने कहा मिस्टर क्रॉकर-हैरिस। टैपलो समझ गया उसकी क्या गलती है और फिर उसने अपनी बात को ठीक करते हुए कहा मिस्टर क्रॉकर-हैरिस। तो बच्चों पर्पसेस का मतलब क्या होता है? प्रयोजन, और नेचुरल यानी कि स्वाभाविक। The funny thing is that in spite of everything I do rather like him. तो बच्चों टैपलो ने कहा कि सबसे ज़्यादा फनी बात तो ये है कि बावजूद हर चीज़ के मेरे को फिर भी वो पसंद है। I can't help it, और इस बारे में मैं भी कुछ नहीं कर सकता। And sometimes I think he sees it that seems to shrivel him up even more. और फिर टैपलो ने कहा कि कई बार मुझे ऐसा लगता है कि वो ये चीज़ देख पाते हैं और इसके कारण से वो अंदर से और सूख जाते हैं और ज़्यादा क्या हो जाते हैं भाई, और ज़्यादा रूखे हो जाते हैं। तो बच्चों देखो यहाँ पे हमने क्या जाना, इन स्पाइट ऑफ का मतलब। इन स्पाइट ऑफ का मतलब क्या होता है? बावजूद। अच्छा, हमने क्या जाना था? श्रिवल्ड अप। श्रिवल्ड अप मतलब सूखा। एक और शब्द है श्रिवल। श्रिवल यानी कि झुर्री पड़ना, पर यहाँ पर जो श्रिवल है इसका मतलब है सूखा होना, है ना। तो टैपलो ये बोलना चाहता है कि मेरे को तो क्रॉकर-हैरिस बहुत पसंद है और वो यानी कि मिस्टर क्रॉकर-हैरिस इस बात को जानते हैं और शायद से वो इस बात से और ज़्यादा क्या हो जाते हैं, उनको और ज़्यादा उनका जो मन है वो और ज़्यादा सूख जाता है, उनको नहीं अच्छा लगता कि उनको कोई पसंद करे और ख़ासकर कोई विद्यार्थी। अब और क्या-क्या बातें करेंगे फ्रैंक और टैपलो, जानेंगे हम अगले वीडियो में। बने रहिएगा मेरे साथ, मिलते हैं अगले वीडियो में।